हेलो स्टूडेंट्स, मैं AZHAR एक बार फिर आपके सामने हूँ आपकी ऑनलाइन क्लासेस में। तो स्टार्ट करते हैं हम आज की क्लास। आज हम करेंगे exercise 4.2। Question number 1, which one of the following options is true and why. तो यहाँ पर हमें बताना है इनमें से जो ऑप्शन दिए हैं कौन सा ऑप्शन सही होगा और क्यों होगा। तो इसका क्वेश्चन है y equal three x plus five has. तो जो इक्वेशन दे रखी है y equal three x plus five, उसके कितने सॉल्यूशन होंगे वो हमें बताना है। फर्स्ट में लिखा है अ यूनिक सॉल्यूशन, इसका केवल एक ही सॉल्यूशन होगा। दूसरा दिया है ओनली टू सॉल्यूशन, क्या इसके दो सॉल्यूशन होंगे। तीसरा दिया है इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन, इसका मतलब इसके बहुत सारे सॉल्यूशंस होंगे। तो यहाँ पर हम अगर इक्वेशन को ध्यान से देखें तो अगर x की वैल्यू का हम ज़ीरो लगाते हैं यहाँ पर तो y की वैल्यू हमें फाइव मिलेगी, और इसके बाद अगर हम x की वैल्यू वन लगा देते हैं तो हमें y की वैल्यू मिल जाएगी एट। तो इसका मतलब यहाँ पर एक से ज़्यादा सॉल्यूशन आ गया। तो फर्स्ट जो ऑप्शन है अ यूनिक सॉल्यूशन, ये तो इसका आंसर नहीं होगा। तो अब हम आगे चलते हैं और हम अगर हम यहाँ पर x की वैल्यू टू लगा देते हैं तो three to the six of plus five eleven, तो y की वैल्यू हमें इलेवन मिलेगी। इसका मतलब ये तीसरा सॉल्यूशन आ गया है। तो ये जो टू सॉल्यूशन लिखे थे ये भी इसका आंसर नहीं होगा। और इसके हमने थ्री सॉल्यूशन इस तरह से निकाले तो और भी हम इस तरह से सॉल्व करते जाएंगे और इसके सॉल्यूशन मिलते चले जाएंगे। तो इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस। और इसके लिए आप इसका आंसर लिखेंगे third, because for every value of x there is a corresponding value of y. इसका मतलब हम यहाँ पर x की कोई भी वैल्यू रखें तो हमें कोई ना कोई वैल्यू y की ज़रूर मिलेगी। इसका मतलब यहाँ बहुत सारे सॉल्यूशंस मिल सकते हैं। Question number two, write four solutions for each of the following equations. तो अब यहाँ पर हमें जो भी इक्वेशंस दे रखी हैं उनके हमें फोर फोर सॉल्यूशंस लिखने हैं। First part two x plus y equals seven. तो इसके सॉल्यूशन निकालने के लिए हम यहाँ पर सबसे पहले y की वैल्यू निकालेंगे x के टर्म्स में। तो y इक्वल्स सेवन और इसको हम आर एच एस में भेज देते हैं तो ये हो जाएगा माइनस का टू एक्स। तो y की वैल्यू यहाँ पर आ गई है y equals seven minus two x. तो अब यहाँ पर हम x की वैल्यू कुछ ना कुछ रखते जाएंगे और हमें y की वैल्यू मिलती जाएगी। तो सबसे पहले हम लेते हैं if x equals zero, अगर हम x की वैल्यू ज़ीरो ले लेते हैं तो y equals seven minus two और इसको हम ज़ीरो रख लेते हैं x की जगह और इसको सॉल्व करेंगे तो सेवन माइनस टू की ज़ीरो से मल्टीप्लाई किया ज़ीरो और ये आ जाएगा y equals seven. तो इसका मतलब x के वैल्यू ज़ीरो रखने पर y इक्वल्स सेवन मिलेगा हमें, तो ये पॉइंट हो जाएगा ज़ीरो कॉमा सेवन। तो ज़ीरो पहले लिखेंगे क्योंकि x की वैल्यू पहले लिखी जाती है और सेकंड नंबर पे हम लिखते हैं y की वैल्यू, तो ये इसके कोऑर्डिनेट्स बन जाते हैं ज़ीरो कॉमा सेवन। अब हम यहाँ पर x की वैल्यू ले लेते हैं वन, तो लिखेंगे if x equals one, तो वन जब हम रखेंगे तो y equals seven minus two और x की जगह वन आ जाएगा। इसको सॉल्व कीजिए तो सेवन माइनस टू वन ज़ा टू हो जाएगा और सेवन से टू माइनस किया ये आ जाएगा फाइव, तो y की वैल्यू फाइव आ गई है और ये पॉइंट बन जाएगा वन कॉमा फाइव। ये इसका दूसरा पॉइंट आ गया। अब हम यहाँ ले लेते हैं if x equals to, तो y की वैल्यू रख लीजिए y equals seven minus two और ब्रैकेट में टू आ जाएगा ये, तो सेवन माइनस टू टू ज़ा फोर और सेवन माइनस फोर हो जाएगा ये थ्री, तो y की वैल्यू थ्री मिली है जब हमने x की वैल्यू टू रखी है तो पॉइंट बन जाएगा टू कॉमा थ्री। और अब हम x की वैल्यू रख लेते हैं थ्री, तो लिखिएगा if x equals three तो y हो जाएगा y equals seven minus two और ब्रैकेट में थ्री हो जाएगा ये। इसको सॉल्व कीजिए, सेवन माइनस टू थ्री ज़ा सिक्स और ये आ जाएगा वन, तो y की वैल्यू वन आ जाएगी जब हमने x की वैल्यू थ्री रखी तो पॉइंट बन जाएगा थ्री कॉमा वन। तो इस तरह से हमें ये चार पॉइंट मिल गए हैं और लास्ट में इनको आप लिख दीजिएगा। So four solutions are zero comma seven, one comma five, two comma three and three comma one. Second part pi x plus y equals nine. तो अब यहाँ पर हमें इनके चार सॉल्यूशन ढूंढने हैं। तो सबसे पहले आप y की वैल्यू निकालने के लिए पाई एक्स को आर एच एस में भेज दीजिए, ये हो जाएगा माइनस का पाई एक्स। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ x की वैल्यू लगाएंगे वन बाय वन। सबसे पहले हम ज़ीरो ले लेते हैं, तो लिखिएगा if x equals zero, तो y की वैल्यू निकालने के लिए हम ज़ीरो लगा देते हैं x की जगह, तो नाइन माइनस पाई और इंटू ज़ीरो, ज़ीरो से मल्टीप्लाई होगी ये ज़ीरो हो जाएगा और नाइन y की वैल्यू आ जाएगी। तो इसका मतलब x की वैल्यू ज़ीरो रखने पर y की वैल्यू नाइन, तो ज़ीरो कॉमा नाइन इसका सॉल्यूशन हो गया। अब हम रख लेते हैं x की वैल्यू वन, तो if x equals one तो y की वैल्यू सॉल्व करते हैं, तो y हो जाएगा y equals nine minus pi और ब्रैकेट में आ जाएगा वन, और पाई की वन से मल्टीप्लाई करेंगे पाई होगा तो नाइन माइनस पाई ये आ जाएगी y की वैल्यू। तो अब इसका सॉल्यूशन आ जाएगा one comma nine minus pi, ये इसका दूसरा सॉल्यूशन हो जाएगा। और अब हम x की वैल्यू रख लेते हैं टू, तो if x equals two then y equals nine minus pi bracket में टू और ये हो जाएगा नाइन माइनस टू पाई, तो ये y की वैल्यू आई है। तो ये सॉल्यूशन हम लिखेंगे two comma nine minus two pi, तो ये इसका तीसरा सॉल्यूशन हो गया।
और अब हम रखते हैं x की वैल्यू थ्री, तो लिखेंगे इफ़ x equals थ्री तो y हो जाएगा y equals nine minus pi और थ्री की मल्टीप्लाई कर देंगे इसको हम, x की वैल्यू थ्री है इसलिए, तो यहाँ लिखेंगे नाइन माइनस थ्री पाई, तो ये y की वैल्यू हो जाएगी और ये सॉल्यूशन बन जाएगा three comma nine minus three pi. तो ये इस तरह से चार सॉल्यूशन हो गए और अब हम इनको लिखेंगे। So four solutions are zero comma nine, one comma nine minus pi, two comma nine minus two pi, three comma nine minus three pi. Third part है इसका x equals फोर वाई। तो यहाँ पर अब हम y की वैल्यू रखते जाएंगे, हमें x की वैल्यू मिलती जाएगी। तो सबसे पहले आप लिखिएगा if y equals ज़ीरो, तो y equals ज़ीरो होगा तो x की वैल्यू आ जाएगी x equals फोर और y की जगह ज़ीरो लगा दीजिए, फोर इंटू ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, तो x की वैल्यू यहाँ मिल जाएगी ज़ीरो। तो x की वैल्यू ज़ीरो कब मिली, जब y की वैल्यू ज़ीरो रखने पर, तो इसका सॉल्यूशन आ जाएगा ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। अब हम रख देते हैं y इक्वल्स वन, तो y इक्वल्स वन रख लीजिए तो आ जाएगा ये x equals four into one और ये फोर बन जाएगा फोर, तो ये पॉइंट हो जाएगा फोर कॉमा वन। इसी तरह से हम अब y की वैल्यू रख लेते हैं टू, तो if y equals to तो अब x की वैल्यू निकाल लेते हैं यहाँ से, तो x इक्वल्स फोर और ब्रैकेट में टू, फोर टू ज़ा एट, तो x की वैल्यू एट आ गई, तो, तो ये पॉइंट हो जाएगा एट कॉमा टू। अब हम y की वैल्यू रख देते हैं three, if y equals three then x equals four और ब्रैकेट में इंटू करेंगे थ्री से, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा, तो इस तरह से ये पॉइंट बनेगा ट्वेल्व कॉमा थ्री। तो ये इसके चार पॉइंट आ गए हैं और इनको हम लिखेंगे। So four solutions are zero comma zero, four comma one, eight comma two, twelve comma three.
इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम जो भी नए वीडियोस अपलोड करेंगे उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब किया है तब, तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।